डेट है आज 12 अप्रैल 2021। आज ये सब टॉपिक कवर करेंगे हम, उसके बाद क्वेश्चन करेंगे। फर्स्ट टॉपिक है हमारा Whitsun Reef. Whitsun Reef ये न्यूज़ में है, लोकेशन हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। ये है South China Sea, South China Sea में ये फिलीपींस सी है, इसी का पार्ट है साउथ China सी का। ये फिलीपींस है कंट्री, और ये यहाँ पे Whitsun Reef है, ये वाला पार्ट Whitsun Reef. तो ये लोकेशन हमें याद रखनी है। ये Whitsun Reef है, इसको Whitsun Reef या White Sun Reef, Julian Philippe Reef भी बोलते हैं। ये कहाँ पे है? यहाँ पे स्पार्टले आइलैंड है, उसके नॉर्थ ईस्ट साइड में है। ये देखो यहाँ पे, यहाँ पे कहीं स्पार्टले आइलैंड है, जो China, वियतनाम, फिलीपींस इनमें डिस्प्यूट चलता रहता है इसके रिगार्डिंग भी, कई बार न्यूज़ में रहा है। तो लोकेशन बस याद रखनी है। ये पूछा जाए कि Whitsun Reef कहाँ पे, फिलीपींस सी या साउथ China सी भी आ जाए तो वो करेक्ट है दोनों, फिलीपींस सी में या साउथ China सी में। ये लार्जेस्ट रीफ है of Union Bank. Union Bank क्या है? ये स्पार्टली आइलैंड है, उसी का पार्ट है यूनियन बैंक। जैसे स्पार्टली आइलैंड है ये वाला, उसी का यूनियन बैंक है। यूनियन बैंक का मतलब है इसका किनारा एक तरह से, तो उसी का पार्ट है, लार्जेस्ट रीफ है, ये याद रखना बस इसमें। नेक्स्ट हमारा constitutional schedule caste order amendment bill 2021। ये अभी अमेंडमेंट पास किया गया बिल। इसमें क्या रखा गया, तमिलनाडु की सेवन शेड्यूल कास्ट है उनको एक नाम दिया जा रहा है, मतलब सिर्फ नाम चेंज किया जा रहा है। सेवन जो कास्ट है शेड्यूल कास्ट में है जो एससी कैटेगरी, उनको सिर्फ एक कहा जाएगा। किस नाम से? देवेंद्र कुला वेल्लालर ये कहा जाएगा। कौन सी कास्ट है सेवन? एक तो है देवेंद्र कुलंथम, कद्यान, कलाडी, कुदम्बन, पालन, पनाडी, वथरियान, ये सेवन कास्ट हैं। बस मैच द फॉलोइंग में कहीं पे आ जाएं तो बस आपको पहचान लेनी है। तो तमिलनाडु में शेड्यूल कास्ट वगैरह है, इनको एक नाम से बनाया जा रहा है, बस इसमें इतना ही है। नेक्स्ट है अपना INS Sarvekshak. ये एक शिप है, जहाज, नेवी का जहाज है जी, शिप। कहाँ पे गया अभी? Mauritius में। किस लिए? survey करने के लिए। ये लोकेशन देखो पहले आप, ये Mauritius है जी इंडियन ओशन में। ये मेडागास्कर, ये साउथ अफ्रीका है जो यहाँ पे अफ्रीका कॉन्टिनेंट का पार्ट है, और ये इंडियन ओशन में है Mauritius. और ये पोर्ट लुइस, ये इसी का पोर्ट है लुइस, पोर्ट लुइस, पोर्ट का मतलब बंदरगाह। तो ये पोर्ट लुइस है यहाँ पे, ये लोकेशन यहाँ से स्टार्ट करेगा ये अपनी survey. कौन सी survey? Hydrographic survey. तो ये INS ship, INS survey Sarvekshak है, ये आईएन हाइड्रोग्राफिक survey शिप ही है, एक जहाज है मतलब जो हाइड्रोग्राफिक survey करता है। हाइड्रो का मतलब है वाटर, वाटर में ओशियंस में survey करता है। Mauritius में भेजा गया है अभी। इसमें मॉरिसन जो पर्सनल होंगे, मतलब मॉरिसन पर्सनल का मतलब है कि जो वहाँ के कर्मचारी होंगे मॉरिसन के, उनको ट्रेनिंग भी प्रोवाइड करेगा ये। और ये कहाँ से स्टार्ट करेगा हमने देख लिया, पोर्ट लुइस है, यहाँ से स्टार्ट करेगा ये survey. और इसमें कई सारे इंस्ट्रूमेंट लगे हुए हैं, जैसे Deep sea multi beam echo sounder, side scan sonar लगा हुआ है, fully automated digital surveying processing system लगा हुआ है। तो इसमें एक चेतक हेलीकॉप्टर भी रखा गया जी शिप में, इंटीग्रल पार्ट है इसी का ही हेलीकॉप्टर, चेतक हेलीकॉप्टर। INS Sarvekshak ऐसा नहीं है पहली बार Mauritius में भी भेजा गया है, इससे पहले भी Mauritius में भेजा गया है, सिसली में, तंजानिया, केनिया। ये तंजानिया, केनिया अफ्रीका कॉन्टिनेंट के पार्ट हैं जी, अफ्रीका में अफ्रीकन कंट्रीज हैं। और Mauritius, सिसली ये इंडियन ओशन में है जी, यहाँ पे जहाँ पे Mauritius है आपका, इसी के साइड में यहाँ पे सिसली है कहीं पे। तो इसमें इतना ही था, चलते हैं नेक्स्ट पे। INS Sarvekshak याद रखना बस आपको, एक शिप है नवल शिप जो हाइड्रोग्राफिक survey करेगा। नेक्स्ट है NanoSniffer. ये है जी NanoSniffer. NanoSniffer क्या काम करेगा जी? ये एक्सप्लोसिव को डिटेक्ट करेगा, एक्सप्लोसिव ट्रेस डिटेक्टर है ये, micro sensor based, micro sensor लगे हुए हैं इसमें और ये डिटेक्ट करेगा। एक्सप्लोसिव का मतलब है बॉम्ब वगैरह कहीं पे लगे हुए हैं तो उस, उसे डिटेक्ट करेगा। ये वर्ल्ड का first micro based explosive trace detector है, मतलब ऐसा डिवाइस है ये जो माइक्रो प्रोसेसर पे, माइक्रो सेंसर पे, माइक्रो सेंसर पे काम करता है। वर्ल्ड में पहला ऐसा ये टेक्नोलॉजी है जो एक्सप्लोसिव को डिटेक्ट करेगा, जिसमें माइक्रो सेंसर लगे हुए हैं। ये किसने डेवलप किया है? आईआईटी बॉम्बे है जो हमारी Indian Institute Technology of Bombay, उसकी एक स्टार्टअप है, मतलब उसी की कंपनी है जिसका नाम है नैनोस्निफ टेक्नोलॉजी। इसी ने डेवलप किया और इसका नाम भी इसी पे रखा है NanoSniffer. ये 100% मेड इन इंडिया है, मतलब इंडिया नहीं बनाया है, लेकिन जो इसमें टेक्नोलॉजी यूज हो रही है वो टेक्नोलॉजी ऑलरेडी पेटेंटेड है। कहाँ पे? यूएस और यूरो, यूरो, यूएस और यूरोप में। ये NanoSniffer within ten second, मतलब टेन सेकेंड से भी कम, लेस देन टेन सेकेंड से कम समय में डिटेक्ट करेगा किसी भी एक्सप्लोसिव को। मान लो कहीं पे बॉम्ब लगा हुआ है, दस सेकंड से कम में ये उसे पता लगेगा, लगा लेगा कि यहाँ पे बॉम्ब लगा हुआ है या नहीं। तो चलते हैं जी नेक्स्ट पे, इतना ही था इसमें। Supreme Court turn down release of Rohingya in Jammu. Supreme Court ने अभी टर्न डाउन कर दिया है कि Rohingya को रिलीज करने से। टर्न डाउन का मतलब है धीमा कर देना प्रोसेस को, या फिर डिक्लाइन कर देना, अस्वीकार कर देना, या रिफ्यूज कर देना, मना कर देना। तो Rohingya आपको पता ही होगा मुस्लिम है जी। Rohingya मुस्लिम कहाँ से भाग के आए? म्यांमार से। ये म्यांमार में रहते थे जी, म्यांमार, म्यांमार में रहते थे रोहिंग्याज। ये मुस्लिम कम्युनिटी के लोग हैं। और ये भाग के क्यों आए थे? क्योंकि यहाँ पे क्लिनजिंग की जा रही थी इनकी, एथनिक क्लिनजिंग। एथनिक क्लिनजिंग का मतलब है नरसंहार, एक तरह से इनको मारा जा रहा था, क्योंकि म्यांमार में बुद्धिस्ट मेजोरिटी के लोग रहते हैं जी, बुद्धिस्ट लोग रहते हैं, बुद्धिस्ट अधिकतर यहाँ पे बुद्धिस्ट पीपल है, उनको भगाया जा रहा था। इनमें क्लैश हो गया था बुद्धिस्ट और इन Rohingya मुस्लिम्स में। तो म्यांमार में एक रखीने स्टेट है, रखीने, रखीने नाम से, वहाँ पे रहते थे, जो इंडिया और बांग्लादेश के साथ बॉर्डर लगाता है। ये यहाँ से भाग के इंडिया में कुछ चले गए, कुछ बांग्लादेश में, कुछ पाकिस्तान में, कुछ लाओस, कंबोडिया में, तो डिफरेंट डिफरेंट कंट्रीज में ये चले गए भाग के। तो यहाँ पे इंडिया में भी आए, लेकिन क्या है, सेंट्रल गवर्नमेंट उन्हें वापस भेजना चाह रही है, डिपोर्ट करना चाह रही है। डिपोर्ट का मतलब है जी किसी को, किसी भी मान लो कोई रिफ्यूजी है उसको वापस भेजते हैं, या किसी पर्सन है वो उसको वापस उसके देश में भेजता है कोई कंट्री, उसे बोलते हैं डिपोर्ट करना। तो सुप्रीम कोर्ट ने अभी यही कहा है कि ये Rohingya क्या है जो इलीगल माइग्रेंट्स की तरह ट्रीट किए जा रहे हैं और Jammu में डिटेन्ड हैं, अभी Jammu में हैं, कुछ Jammu कश्मीर में भेजिए, उनको डिपोर्ट नहीं किया जाए म्यांमार में विदाउट फॉलोइंग द लॉ, मतलब लॉ के हिसाब से ही इन्हें भेजा जाए जो हमारी कंट्री में अगर लॉ है। तो सेंट्रल गवर्नमेंट ने यही कहा है सुप्रीम कोर्ट से कि यहाँ Rohingya जो माइग्रेंट्स हैं उन्हें लॉ के हिसाब से ही भेजा जाएगा। तो कोर्ट को अश्योर्ड किया है, अश्योर्ड का मतलब दिलासा दिया। कोर्ट ने क्या कहा है और क्या अभी क्यों केस आया, देखो सुप्रीम कोर्ट में प्ली डाली थी अभी पिटीशन Rohingya रिफ्यूज के लिए। उन इस पिटीशन में कहा था कि यूनियन गवर्नमेंट जो भेजना चाहती है मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स या यूनियन टेरिटरी गवर्नमेंट, तो इन्हें भेजना चाहती है, तो इनको नहीं भेजा जाए अभी Rohingya मुस्लिम्स को, क्योंकि वहाँ पे इनका मतलब लाइफ को डेंजर हो सकता है। तो इसलिए ये कोर्ट ने ये डिसीजन लिया, कोर्ट ने सेंटर को कहा, और कोर्ट ने इसमें डिसीजन में बोला कि ये हमारी कंट्री में आर्टिकल 14 और आर्टिकल 21 राइट टू इक्वलिटी और right to life and liberty, ये सभी को अधिकार है, चाहे सिटीजन हो या नॉन सिटीजन, या हमारे भारत के नागरिक हो या कोई फॉरेनर हो हमारे कंट्री में आ गया, तो सबको ये अधिकार है आर्टिकल 14 और 21, इनमें जीवन जीने का सबको अधिकार है। तो सिटीजन के साथ साथ नॉन सिटीजन को भी मिलते हैं। साथ में ये कहा कि right not to be deported, मान लो जी किसी को अगर डिपोर्ट नहीं किया जाएगा, मान लो डिपोर्ट का मतलब उसके देश नहीं भेजा जाएगा, तो इसका मतलब है उसे राइट टू रिसाइड और सेटल होने का अधिकार है हमारी कंट्री में। राइट टू रिसाइड और सेटल ये अंडर आर्टिकल 19(1 क्लाउज ई के अंदर आता है, और ये वाला आर्टिकल 19 है जो ये सिर्फ सिटीजन के लिए उपलब्ध है। आर्टिकल 15, 16, 19, 29 और 30, ये पांच आर्टिकल हैं जी जो सिर्फ सिटीजन के लिए ही है, हमारा इंडिया का सिटीजन है उसी को ही उपलब्ध है ये फंडामेंटल राइट। और बाकी के जो फंडामेंटल राइट है इसके अगेंस्ट, मतलब इसके अलावा वो बाकी सारे सबको उपलब्ध है, चाहे फॉरेनर हो या हो आपका इंडियन सिटीजन। लेकिन ये वाले आर्टिकल किसके लिए हैं, सिर्फ इंडियन सिटीजन के लिए। तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा है अगर इन्हें डिपोर्ट नहीं किया जाएगा, इसका मतलब इन्हें तो यहाँ पे रहने का अधिकार है, रिसाइड और सेटल होने का अधिकार है। और ये वाला आर्टिकल तो आर्टिकल 19(1 क्लाउज ई में है, और ये इसलिए देखो आर्टिकल 19 क्लाउज 1 सब क्लाउज ई, ये आर्टिकल गारंटीड है एवरी सिटीजन ऑफ इंडिया को, फॉरेनर को नहीं है। तो इसलिए सुप्रीम कोर्ट ने कहा है आप लॉ के हिसाब से देखिए, जो हमारी कंट्री में लॉ बना हुआ है उसके हिसाब से इनको ट्रीट कीजिए। तो लॉ और रेगुलेशन क्या है जी रिफ्यूजीज को ट्रीट करने के लिए? देखो रिफ्यूजीज और इलीगल माइग्रेंट, इनमें फ़र्क ये होता है, इलीगल माइग्रेंट का मतलब अवैध कोई निवासी आ गया हमारी कंट्री में, रिफ्यूजी वो होता है जी, मान लो कोई किसी कंट्री से भाग के आ गया इस डर से कि अगर वो वहाँ पे रहा तो उसकी डेथ हो जाएगी, मृत्यु कर देंगे जी, उसे मार देंगे लोग, तो उस डर से भाग के आया है। मान लो किसी कम्युनिटी में, एक दूसरी कम्युनिटी में वहाँ पे झगड़ा हो गया जी, डिस्प्यूट हो गया और लड़ाई चल रही है जी, रियॉट्स हो गए, उसकी वजह से वो वहाँ से भाग के आ गया। लेकिन इलीगल माइग्रेंट वो होता है जी, जैसे मान लो हमारी कंट्री में कोई वीज़ा लेके आया, ट्रैवल करने आया और उसका वीज़ा समाप्त हो गया, समझे, उसका छः महीने का था और छः महीने से ज़्यादा टाइम हो गया इंडिया में रुके हुए, तो अब वो इलीगल माइग्रेंट है, अवैध निवासी है। और रिफ्यूजी जो कोई भाग के आया, अगर उसे वापस भेजा तो उसे मार, उसकी मतलब मौत हो सकती है, मृत्यु के लिए खतरा है, उसका जीवन के लिए खतरा है। तो ये चीज़ आपको याद रखनी है, रिफ्यूजी और इलीगल माइग्रेंट में क्या फ़र्क है। इंडिया में देखो जी, ऐसा कोई लेजिस्लेशन तो नहीं है, लेजिस्लेशन का मतलब है लॉ, ऐसा कोई लॉ तो नहीं है रिफ्यूजीज़ के लिए, लेकिन हाँ Rohingya रिफ्यूजीज़ को ट्रीट किया जाता है इलीगल माइग्रेंट, वो इसलिए गवर्नमेंट करती है क्योंकि फॉरेनर एक्ट 1946 का है और फॉरेनर ऑर्डर 1948 का है, जिसके, जिसके अंदर इन्हें इलीगल इमाइग्रेंट ट्रीट करती है सेंट्रल गवर्नमेंट। और इसीलिए लीगली क्या है, refugees is a special category of immigrant and can not be clubbed with an illegal migrant. और लेकिन इस जो एक्ट है फॉरेनर एक्ट 1946 का और ऑर्डर है ये फॉरेन, फॉरेनर्स ऑर्डर 1948 का, उन्हें इलीगल माइग्रेंट नहीं ट्रीट किया जा सकता क्योंकि वो स्पेशल कैटेगरी में आते हैं, रिफ्यूजीज़ की स्पेशल कैटेगरी में आते हैं। तो लेकिन स्पेशल ये याद रखना है कि रिफ्यूजीज़ के लिए कोई भी हमारी कंट्री में लॉ नहीं है स्पेशल कि उनसे ट्रीट करे, बस इन्हें इन्हीं एक्ट के थ्रू ही ट्रीट किया जाता है, दो एक्ट और एक एक्ट और एक ऑर्डर है इसी के थ्रू। तो इस यही था जी, इसमें चलते हैं नेक्स्ट में। नेक्स्ट है ना, नेक्स्ट है हमारा Bhutan और China to schedule boundary discussion. देखो Bhutan और China में अभी डिस्प्यूट चल रहा है। डिस्प्यूट क्या है कि China क्लेम करता है Bhutan की कुछ टेरिटरी को कि ये हमारी टेरिटरी है, हमारा एरिया है, और Bhutan कहता है जी हमारा। कौन कौन सा एरिया है, लोकेशन बस इंपॉर्टेंट है, ये याद रखना हमें इसमें। मैच द फॉलोइंग में कहीं आ सकती है। एक पासम लुंग और जाकर लुंग, ये दो एरिया हैं, ये Bhutan के नॉर्थ साइड में लोकेटेड है। इनको कहता है China ये हमारा पार्ट है। एक है जी डोकलम, डोकलम पे 2020 में भी मीटिंग हुई थी, उससे पहले भी डिस्प्यूट चला था डोकलम पे। डोकलम इंडिया, Bhutan और China इन तीनों बॉर्डर पे पड़ता है जी, लेकिन Bhutan का ही पार्ट है डोकलम, लेकिन China ने क्लेम किया हमारा पार्ट है। और हद तो तब हो गई जी, China ने कहा Bhutan में एक साकतेंग सेंचुरी है, मतलब फॉरेस्ट एरिया है साकतेंग सेंचुरी, तो China ने बोला कि ये भी हमारा पार्ट है। अब देखो आप साकतेंग है कहाँ पे, ये देखो आप ये मैप, ये देखो जी ये Bhutan और यहाँ पे है, और इधर ये इंडिया का पार्ट है अरुणाचल प्रदेश, और China देखो जी यहाँ बॉर्डर है, और China बोल रहा है ये साकतेंग वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, ये भी हमारा पार्ट है। अब सोचो China की हद देखो। तो ये बस लोकेशन आपको याद रखनी है इसमें मेनली। और आपका ये डोकलाम है, जो डोकलाम यहाँ पे है डोकलाम, और जो ये दो हैं जी पार संगलेंग ये वाले, पासम लंग और जाकर लंग, पासम लंग जाकर लंग है जी यहाँ पे नॉर्थ में, तो इसको क्लेम करता है China. तो इसमें लोकेशन बस आपको याद रखनी है और ज़्यादा कुछ नहीं रखना। इंडिया की कंसर्न क्या है जी, प्रॉब्लम, प्रॉब्लम यही है। देखो Bhutan अभी क्या है जी, China मतलब Bhutan इंडिया के करीब ज़्यादा आ रहा है, तो China इसलिए परेशान कर रहा है Bhutan को कि इंडिया के क्लोज ज़्यादा ना जाए। 2017 में भी सेवनटीन, सेवनटीन में भी China ने डोकलम जो Bhutan का पार्ट है, डोकलम प्लेटू है, उसको भी अपना पार्ट बताया था, जो कि Bhutan क्लेम करता है, उसको Bhutan, Bhutan का ही काफ़ी समय से पार्ट रहा है। तो उसकी वजह से इंडिया और China में भी स्टैंड ऑफ देखने को मिला था, मतलब आमने सामने आ गई थी दोनों कंट्रीज़ की आर्मी। तो इस यही था इसमें। चलते हैं नेक्स्ट में। नेक्स्ट है जी अपना China Pakistan back to each other core interest at UN. अभी China और पाकिस्तान में यूनाइटेड नेशन में एक दूसरे को सपोर्ट करने को कहा है। China ने कहा है कि हम जो आपके इशू हैं पाकिस्तान के, हम आपको सपोर्ट करेंगे यूनाइटेड नेशन में, यूनाइटेड नेशन की जब भी मीटिंग होगी। और पाकिस्तान ने कहा ठीक है, आप हमें सपोर्ट करोगे तो हम आपको सपोर्ट करेंगे। ये क्या कहा है जी, बीजिंग ने कहा है, मतलब बीजिंग का मतलब China है, उसने कहा है कश्मीर इशू को, आपको पता पाकिस्तान और इंडिया का विवाद चलता रहता है कश्मीर इशू को लेके, तो China ने बोला है कि हम यूनाइटेड नेशन की जब भी मीटिंग होगी, यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल, उसमें कश्मीर इशू को पाकिस्तान के लिए सपोर्ट करेंगे। और इसी के मतलब इसी के लिए इस्लामाबाद ने बोला, मतलब पाकिस्तान ने, कि ये ठीक है, हम आपके हांगकांग इशू को और जिनजियांग को सपोर्ट करेंगे। जिनजियांग इशू आपको पता है जी क्या है, यहाँ पे उइगर मुस्लिम रहते हैं और उइगर मुस्लिम चाहते हैं इंडिपेंडेंट स्टेट, लेकिन China उसको डिक्लाइन करता है, रिफ्यूज करता है इंडिपेंडेंट स्टेट की मांग को और उन्हें दबा के रखता है। और हांगकांग में आपको पता ही है जी वन China पॉलिसी के रिगार्डिंग कुछ डिस्प्यूट होता रहता है इनका। हांगकांग जो इसके ईस्टर्न पार्ट में है, China के ईस्टर्न पार्ट में, तो ये दोनों एक दूसरी कंट्री को सपोर्ट करेंगे। अब इंडिया के लिए क्या कंसर्न है, देखो इंडिया के लिए प्रॉब्लम तो है ही, क्योंकि ये पाकिस्तान और China all weather friend partner बन गए हैं आयरन ब्रदर की तरह। और ये चाहते हैं, मतलब जो China है, China बोलता है, China को क्रिटिसिज्म है कि जो इंडिया, यूएस, ऑस्ट्रेलिया, जापान ने एक ग्रुप बना रखा है जिसको क्वाड नाम है, उसको बोलता है ये सिलेक्टिव मल्टीलेटरलिज्म है, जो एक कंट्री को टारगेट करते हैं China को। तो ये इशू है जी China और इंडिया के। China ने भी एक बार पहले भी दो बार हो चुका है कि कश्मीर इशू को यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में सपोर्ट किया पाकिस्तान के लिए, कि ये कश्मीर पाकिस्तान का पार्ट है, ऐसा बोल के सपोर्ट किया है China ने पाकिस्तान को। ये 2019 और 2020 में भी सपोर्ट किया है इसको। ये तब से ज़्यादा सपोर्ट किया है। Article 370 आपको पता है 5 अगस्त 2019 को अबॉलिश कर दिया था, हटा दिया था, और Jammu कश्मीर एक यूनियन टेरिटरी बना दी और लद्दाख अलग से यूनियन टेरिटरी बना दी। तो तब उसके बाद से ये China ज़्यादा सपोर्ट कर रहा है पाकिस्तान को कश्मीर इश्यू पे। तो ये सारी भी प्रॉब्लम है जी इसमें। चलते हैं नेक्स्ट पे।
नेक्स्ट है फ्रीडम ऑफ नेविगेशन ऑपरेशन। ये है जी एक यूएस का लॉ है जी ये फ्रीडम ऑफ नेविगेशन ऑपरेशन, जिसमें क्या है वो किसी की किसी भी ओशियंस में, जैसे इंडियन ओशियन हो गया, पैसिफिक ओशियन या साउथ China सी हो गया, इसमें ये नेविगेट करता रहता है। नेविगेट का मतलब है जी शिप में बैठ के यात्रा करना ओशियंस में, वाटर में। तो ये अभी न्यूज़ में क्यों है? क्योंकि यूएस की नेवी इंडिया के एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन में आ गई, घुस गई लक्षद्वीप के पास बिना इंडिया की परमिशन लिए। प्रायर कंसेंट का मतलब है बिना परमिशन लिए, इंडिया की परमिशन लिए आ गई। और exclusive economic zone international law है जी, एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन, जैसे मान लो इंडिया का बेस लाइन है, ये कंट्री है जी, ये कोस्टल एरिया है, इससे 200 नॉटिकल माइल्स तक, नॉटिकल माइल्स ओशियंस में जी डिस्टेंस को, डिस्टेंस की यूनिट है, एक नॉटिकल माइल्स में होता है 1.85 लगभग किलोमीटर, 1.85 किलोमीटर होता है एक नॉटिकल माइल्स में। तो अब इसको 1.8 से मल्टीप्लाई कर लो अगर आपको किलोमीटर में निकालना है तो 200 को, तो 200 नॉटिकल माइल तक रहता है एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन। यहाँ तक एक कंट्री का राइट रहता है कि वो एक्सप्लोर वगैरह कर सके मिनरल वगैरह। और मान लो जी किसी को यहाँ आना है इंटरनेशनल लॉ के हिसाब से, तो उससे परमिशन लेगा उस कंट्री से, जिस भी कंट्री का एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन है। और इसके 12 नॉटिकल जोन तक, मतलब 12 नॉटिकल माइल्स तक ये पड़ता है जी इंडिया की टेरिटोरियल वाटर, किसी भी कंट्री का ओशियंस में टेरिटोरियल वाटर बोलते हैं इसे। और अगले 12 नॉटिकल माइल्स तक, अगले 12 नॉटिकल माइल्स तक उसे बोलते हैं कंटिगुअस, कंटिगुअस जोन, कंटिगुअस जोन। तो ये आपको याद रखनी है, ये यूनाइटेड नेशन का लॉ है जी। तो अभी इंडिया ने यही कहा है, प्रोटेस्ट किया है इसके अगेंस्ट कि यूएस ने जो क्लेम कर रहा है कि उसका डोमेस्टिक मैरीटाइम लॉ है, मतलब यूएस का ही लॉ है, उसके यूएस ने अपने ही कानून बना रखा है जिसके, जिसके वजह से वो क्या है, वो क्लेम करता है कि वो किसी भी ओशंस में नेविगेट कर सकता है। लेकिन इंडिया ने कहा है ये वॉयलेशन है जी, उल्लंघन है इंटरनेशनल लॉ, जो United Nation Convention on Law of Sea बना हुआ है अनक्लोज, इसका उल्लंघन है। बैकग्राउंड क्या है जी? बैकग्राउंड तो यही है, इंडिया का जो डोमेस्टिक लॉ है वो कहता है कोई भी कंट्री मान लो इंडिया के एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन में आएगी तो उसे प्रायर नोटिफिकेशन देना पड़ेगा, इंडिया से परमिशन लेनी पड़ेगी। ये टेरिटोरियल वाटर हम देख चुके हैं 12 नॉटिकल माइल्स माइल्स तक है जी कोस्टल एरिया से इंडिया के। और ई ई जेड भी देख सक देख चुके हैं 200 nautical miles from base line. Issue क्या है? You, issue यही है, यूएस कहता है, अमेरिका कहता है कि उसे प्रायर कंसेंट लेने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि उसका एक लॉ है फ्रीडम ऑफ नेविगेशन ऑपरेशन, उसके थ्रू वो किसी भी वाटर में नेविगेट कर सकता है यूएस। और यूएस ने जो अनक्लॉज है उसको भी रेटिफाई नहीं किया है। देखो इंडिया China और मैनी अदर कंट्रीज हैं, उन्होंने अनक्लोज जो यूनाइटेड नेशन का लॉ है ना, convention on law of sea, इसको रेटिफाई कर, कर रखा है। रेटिफाई का मतलब है जी मानना। जैसे यूएसए मान लो रेटिफाई करने का मतलब है साइन करेगा इस ट्रीटी पे, साइन करने के बाद अपने पार्लियामेंट में उसे पास कराएगा। सारी कंट्री ऐसी कराती हैं, साइन करती हैं और फिर पास कराती हैं पार्लियामेंट में, उसे बोलते हैं रेटिफाई करना। तो यूनाइटेड नेशन मतलब यूनाइटेड स्टेट ने जो अमेरिका उसने रेटिफाई नहीं किया इस लॉ को, तो यूएस नहीं मानता इस लॉ को। और उसका अपना लॉ है जी फ्रीडम ऑफ नेविगेशन ऑपरेशन, उसके थ्रू वो किसी भी सी में या ओशन में नेविगेट कर सकता है। तो ये यूएस का कहना है, तो इसलिए वो साउथ China सी में भी नेविगेट करता रहता है, इंडियन ओशन में भी, लेकिन इंडिया इसका विरोध करता है जी। अब कंसर्न क्या है, कंसर्न यही है जी प्रॉब्लम कि इंडिया के मान लो जी अब tone and tenor of aggressive public declaration of freedom of navigation operation in India exclusive economic zone, मतलब इंडिया का कहना ये है कि भाई साहब एक, एक मतलब एक साइड तो आप क्वाड के मेंबर हो, क्वाड आपको पता है India China Japan US Australia, sorry China नहीं है इसमें, इंडिया जापान ऑस्ट्रेलिया और यूएसए, ये चार कंट्री हैं जी। और ये क्वाड, क्वाड इन्हें चार कंट्रियों को मिलाकर बोलते हैं क्वाड। इंडियन ओशन में एक ग्रुप हो गया ये, जो China को अगेंस्ट मतलब China को डिटर करने के लिए, रोकने के लिए, सामना करने के लिए ग्रुप बना हुआ है कि इंडियन ओशन में उसकी प्रेजेंस ना रहे China की। तो इंडिया यही बोलता है एक तरफ तो आप क्वाड में शामिल हो और China के अगेंस्ट हमारे साथ मिलकर काम करते हो, और दूसरी तरफ हमारी एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन में बिना पूछे घुसाए हो आप, तो ये तो दोनों एक, एक दूसरे के कॉन्ट्राडिक्ट हो गए ना। अब ये फ्रीडम ऑफ नेविगेशन ऑपरेशन क्या है, ये ऑलरेडी हमने देख लिया, एक यूएस नेवी का एक लॉ है जी, जिसके थ्रू उसके पास एक्सक्लूसिव राइट है, मतलब उसी की कंट्री का लॉ है, तो वो इसके लॉ के अकॉर्डिंग किसी भी ओशन में नेविगेट कर सकती है। According to US department of defence क्या कहता है कि वो कहता है कि भाई साहब हमने 40 साल पहले ये लॉ बनाया था जिसके थ्रू हम किसी भी ओशंस में नेविगेट कर सकते हैं, तो हमें अराउंड द वर्ल्ड फ्रीडम है हमें नेविगेट करने की। उसका यही कहना है जी। ये असर्शन कम्युनिकेट है that these assertion communicate that the United State does not acquiesce to the exclusive maritime claim of other nation. तो उसका यही कहना है कि उसका कोई किसी की भी मैरीटाइम जो क्लेम करता है कोई भी नेशन, उसको मानने की कोई ज़रूरत नहीं है कि उसकी अपना लॉ है और वो इंटरनेशनल वाटर में नेविगेट कर सकता है। Thus prevent those claims from becoming accepted in international law. तो इस तरह से जो भी इंटरनेशनल लॉ है उसको ऐसे एक्सेप्ट करने से इनकार करता है उसका खुद का लॉ, तो उसका ये कहना है। अब नेक्स्ट है जी अपना Ken-Betwa project. अभी के न्यूज़ में क्यों है, इसे पहले भी कई बार पढ़ चुके हैं, अभी न्यूज़ में इसलिए क्योंकि सोनिया गांधी ने इन्वायरमेंट मिनिस्ट्री को लेटर लिखा है। उसने कहा है जो Ken-Betwa इंटरलिंकिंग वाटर प्रोजेक्ट है इसको आप इम्प्लीमेंट मत करो। क्यों इम्प्लीमेंट मत करो? क्योंकि ये पेनवा टाइगर रिजर्व, पेना मतलब पन्ना, पन्ना टाइगर रिजर्व से होके गुजर, गुजरता है, निकलता है और पन्ना टाइगर रिजर्व को डैमेज करता है। लगभग इसके 40% एरिया को डैमेज करेगा जी ये, अगर इससे होकर निकलेगा। ये Ken-Betwa प्रोजेक्ट है जो अभी ट्राई ट्राईपार्टियट एग्रीमेंट हुआ था। ट्राई पार्टी का मतलब है जी तीन पार्टी के बीच में एग्रीमेंट हुआ था, समझौता। कौन कौन? एक तो यूनियन मिनिस्ट्री मतलब जल शक्ति मिनिस्ट्री, उत्तर प्रदेश और एमपी मध्य प्रदेश, इन तीनों ने साइन किया जी अभी एग्रीमेंट कि Ken-Betwa project है इसको इम्प्लीमेंट किया जाएगा। ये लगभग जी एग्रीमेंट हुआ था 18 ईयर पहले, 18 साल पहले ऐसा, ऐसा विचार रखा था कि ये केन और बेतवा रिवर को जोड़ा जाए, इंटरलिंक किया जाए। केन और बेतवा प्रोजेक्ट है क्या जी? देखो केन एक रिवर है और बेतवा एक रिवर है। केन में सरप्लस वाटर रहता है, ये केन है जी, दोनों मध्य प्रदेश से ओरिजिन होती हैं। केन में सरप्लस वाटर रहता है मतलब अधिक वाटर रहता है, और यहाँ अगर मान लो बारिश ज़्यादा हो जाए, इधर बाढ़ आने की, फ्लड आने की चांसेस ज़्यादा रहते हैं, तो इसलिए। और यहाँ बेतवा रिवर है, इसमें डेफिसिट है जी, वाटर डेफिसिट मतलब कमी है, समझे। ये देखो जी इंडिया, इंडिया में यहाँ पे ये मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश, यहाँ का ये बड़ा मैप दिखाया जा रहा है आपको, मतलब एमपी और यूपी के बॉर्डर का पार्ट है ये। तो बेतवा में डेफिसिट रहता है जी, कम रहता है, तो यहाँ केन से लेके वाटर एक कैनाल बनाई जा रही है जी, ये वाली कैनाल, ये कैनाल इंटरलिंकिंग कैनाल, कैनाल का मतलब है नहर, तो इसका वाटर इसमें ट्रांसफ़र किया जाएगा ताकि यहाँ पे इरिगेशन, ड्रिंकिंग वाटर वगैरह की फैसिलिटी हो सके। तो यही है जी प्रोजेक्ट। ये इसमें केन रिवर का सरप्लस वाटर एमपी की बेतवा रिवर में डाला जा रहा है। यहाँ पे ड्रॉट प्रोन रीजन है जी ये बुंदेलखंड का, मतलब ड्रॉट सूखा वगैरह रहती है यहाँ पे। और मेनली कौन कौन सी डिस्ट्रिक्ट में कोई ये वाटर प्रोवाइड करेगा, टू स्टेट्स को प्रोवाइड करेगा, जिनमें झांसी, बांदा, ललितपुर, महोबा डिस्ट्रिक्ट यूपी की और टीकमगढ़, पन्ना, छतरपुर डिस्ट्रिक्ट एमपी की, इनको वाटर प्रोवाइड करेगा। ये केन और बेतवा रिवर दोनों एमपी से ओरिजिनेट होती हैं और यमुना में जाके मिल जाती हैं। यमुना की ट्राइब्यूटरी रिवर है जी, सहायक नदियाँ। केन यमुना में मिलती है बांदा डिस्ट्रिक्ट में, यूपी में जो, और बेतवा मिलती है यूपी की हमीरपुर डिस्ट्रिक्ट में जाके यमुना से मिल जाती हैं। ये तीन डैम आपको याद रखने हैं, राजघाट, परीछा और माता टीला डैम बने हुए हैं बेतवा रिवर पे, बेतवा रिवर पे बने हुए हैं, केन पे नहीं। और केन रिवर है जो पास कहाँ से होती है जी, पन्ना टाइगर रिजर्व से। केन रिवर होती है पास किससे, पन्ना से, बेतवा नहीं, ये याद रखना आपको। तो आज के टॉपिक इतने ही थे, अब क्वेश्चन करेंगे हम। क्वेश्चन है जी, फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, which of the following practices can reduce emission from agriculture. आपको ये बताना है कि एग्रीकल्चर से जो इमिशन होता है ना, कार्बन इमिशन, तो उसको किस एक्टिविटीज से रोका जा सकता है। Alternate wetting and drying of paddy, अगर पेडी का मतलब है जी धान की खेती जो राइस की होती है, अगर उसमें अल्टरनेटिव वेटिंग और ड्राइंग कंडीशन हम यूज करें तो क्या कार्बन इमिशन रिड्यूस हो सकता है कि कम। नेक्स्ट है increasing the productivity of milk and meat production. अगर मिल्क की प्रोडक्टिविटी इंक्रीज कर दी जाए और मीट प्रोडक्शन की प्रोडक्टिविटी इंक्रीज कर दी जाए तो क्या कार्बन इमिशन रिड्यूस हो सकता है। मिल्क की प्रोडक्टिविटी का मतलब है जी ऐसे पशु हों जो ज़्यादा मिल्क देते हों अपने लाइफ टाइम में। ऑर्गेनिक एग्रीकल्चर अगर हम यूज करें तो क्या रिड्यूस हो सकता है इमिशन। आपके ऑप्शन है जी, बताओ।
One two one three two three या ऑल ऑफ द अबव। देखो जी all of the above correct है इसमें। चलते हैं नेक्स्ट पे। नेक्स्ट बताना जी आपको, a research project has been flagged off for gathering sample for genome mapping of micro organism in Indian Ocean. देखो इंडियन ओशन में एक जीनोम मैपिंग का प्रोजेक्ट स्टार्ट किया जा रहा है जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म की जीनोम मैपिंग करेगा। जीनोम मैपिंग का मतलब है जी उनके जीन के बारे में जानकारी। तो इंडियन ओशन में तो ये बताना है ये जीनोम मैपिंग किस किस में फ़ायदा करेगी, मतलब क्या इससे हेल्प मिलेगी। आप इंग्लिश में खुद पढ़ो, मैं हिंदी में इंटरप्रेट करके बताता हूँ। इस जीन मैपिंग से जो जीनोम मैपिंग हो रही है माइक्रो ऑर्गेनिज्म की, इससे फ़ायदा होगा इंडियन ओशन के इकोसिस्टम को अंडरस्टैंड करने में, समझने में। नेक्स्ट, आरएनए जो डीएनए में चेंजेस होते रहते हैं ओशन में माइक्रोब्स में, तो उनको कंट्रोल करने में, आइडेंटिफाई करने में भी सहायता मिलेगी। या फिर जो माइक्रोब्स में अडेप्टेशन होता है उनके माइक्रो न्यूट्रिएंट्स के बारे में, जैसे नाइट्रेट्स हो गया, सल्फेट्स हो गया, सल्फेट्स हो गया, सिलिकेट्स हो गया ओशंस में, तो इनके बारे में भी जानकारी मिलेगी हमें सारी। तो आपको बताना जी कौन सा करेक्ट है। देखो जी तीनों को तीनों करेक्ट हैं, डी करेक्ट आंसर है, सारे में सहायता मिलेगी। और ऐसे क्वेश्चन आपको जरूर ध्यान देना, पहला और सेकंड बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट है हमारा नेशनल कमीशन फॉर वुमन की कुछ पावर दी हुई है जी, इसको क्या क्या पावर है आपको करेक्ट बताना है। या इस, या इसके पास सिविल कोर्ट की सारी पावर है क्या, या ये किसी को भी मान लो जी हैरासमेंट का केस है वुमन के अगेंस्ट, उसको अटेंड कर सकता है और उसे पनिशमेंट दे सकता है कि सज़ा दे सक देने का अधिकार है कि नेशनल कमीशन फॉर वुमन को। ये कॉन्स्टिट्यूशनल या लीगल सेफ गार्ड जो वुमन को मिले हैं उनको रिव्यू कर सकता है क्या, आपको करेक्ट बताना जी। Two three one only three only या नन ऑफ द अबव। देखो जी पहला बिल्कुल गलत है, इसके पास हाँ क्वासी जुडिशल बॉडी है लेकिन सारी पावर नहीं है सिविल कोर्ट की, क्योंकि सिविल कोर्ट के पास पावर होती है पनिशमेंट करने की भी। और सेकंड स्टेटमेंट यही बोल रही है ये पनिशमेंट कर सकता है कि ना, पनिशमेंट नहीं कर सकता, ये सज़ा नहीं दे सकता, सज़ा सिर्फ कोर्ट ही देगी, ये सिर्फ रिव्यू कर सकता है, समझे। सबमिट मतलब समन कर सकता है, किसी भी आदमी को बुला सकता है जिसने वुमन के अगेंस्ट कोई क्राइम वगैरह किया, बुला सकता है, तो ये रिव्यू कर सकता है सिर्फ। तो थर्ड स्टेटमेंट ओनली करेक्ट है, सी आंसर करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट हमारा वाइट सनरम, ये बताना कौन से सी में लोकेटेड है, Bering, Red Sea, Caspian Sea, Philippine Sea. बिल्कुल करेक्ट है जी, डी आंसर फिलीपीन सी में आज ही पढ़ा है। और फिलीपीन सी किसका पार्ट है, साउथ China सी का। अगर साउथ China सी आ जाए तब भी करेक्ट है। नेक्स्ट है हमारा वेजिटेटिव प्रोपागेशन क्या है ये बताना है। देखो वेजिटेटिव प्रोपागेशन होता है किसी भी मान लो कोई हम ऐसी क्रॉप कल्टीवेशन कर रहे हैं जिसमें सीड ना लगा के बल्कि क्या लगा देते हैं, जैसे उसकी तना लगा दिया जी स्टेम, जैसे मान लो गन्ने की खेती होती है, गन्ना मान लो उसका तना रह जाए तो उससे भी हो जाती है ना दोबारा से शुगर केन दोबारा से उग जाता है। या फिर मान लो जी जैसे आपकी पैडी कल्टीवेशन होगी, उसमें सीड ना लगा के बल्कि क्या लगाते हैं उसमें, उसमें पौधा लगाते हैं ना, प्लांट, धान का प्लांट। तो उस तरह से जो खेती होती है वही होती है वेजिटेटिव प्रोपोगेशन। आपको बताना इसके बारे में कुछ स्टेटमेंट दी हुई है, तीन स्टेटमेंट, आपको करेक्ट बताना कौन सी है। पहली बोल रही है प्लांट रेज्ड बाई, मतलब जो वेजिटेटिव प्रोपागेशन से प्लांट उगाए जाते हैं उनमें ना फ्लावर मतलब फूल भी हो सकते हैं और फल भी लग सकते हैं। जो सीड से उगाए जाते हैं उनसे पहले, मतलब जो पौधे बीज लगा के उगाए जाते हैं और जो पौधे वेजिटेटिव प्रोपागेशन से उगाए जाते हैं, तो वेजिटेटिव प्रोपागेशन में सबसे पहले फूल और फल आते हैं। क्या ये सही है? जो वेजिटेटिव प्रोपागेशन होते हैं वो प्लांट से पॉसिबल नहीं है, उन्हें प्लांट से नहीं लगाया जा सकता, और वो अपनी have that have lost the capacity to produce seed, मतलब उन्होंने सीड नहीं बन सकता उनसे, बीज नहीं बन सकता और ना ही उन्हें प्लांट से उगाया जा सकता। प्लांट्स जो मान लो वेजिटेटिव प्रोपागेशन से प्लांट उगाए जाते हैं, प्रोड्यूस किए जाते हैं, वो जो पेरेंट प्लांट होते हैं ना, जो सीड से बीज से उगाए जाते हैं, उनके जेनेटिकली सिमिलर होते हैं बिल्कुल। तो आपको बताना जी करेक्ट कौन सा है। देखो इंग्लिश में आप खुद पढ़ो। देखो जी सेकंड स्टेटमेंट बिल्कुल गलत है, मैंने अभी तो बताया था ये स्टेम से भी हो सकते हैं, सीड की ज़रूरत नहीं है, और सीड तो प्रोड्यूस करेंगे जब ये होंगे पेड़ होंगे। जैसे मान लो जी किसी का भी तना काट के लगा देते हैं ना, किसी और पेड़ में लगा देते हैं, किसी और ट्रीज में, वो होती है वेजिटेटिव प्रोपागेशन। तो उसमें देखो फल भी जल्दी आ जाते हैं, क्योंकि मान लो बड़ा ही पेड़ लगा दिया तो उसमें डायरेक्ट अभी लगाया, अभी से फ्रूट भी लगने लगेंगे, फल और फ्लावर भी, उसमें फूल भी लगने लगेंगे। तो अर्लियर होते हैं जी सीड से, क्योंकि सीड लगाएंगे, सीड से प्लांट बनेगा और बड़ा पेड़ बनेगा, काफ़ी समय लग जाएगा इसे फ्रूट देने में, फल देने में। तो सेकंड स्टेटमेंट गलत है जी हमारी, ये कह रही है उससे सीड नहीं होते और पॉसिबल नहीं है प्लांट से उगाना, तो ये गलत है जी। जहाँ पे सेकंड स्टेटमेंट काट दो, बी आंसर आ जाएगा करेक्ट। नेक्स्ट हमारा इंडिकेटर स्पीसीज कौन से होते हैं जी, ये बताना आपको। ऐसे स्पीसीज होते हैं जिनकी प्रेजेंस, एब्सेंस, अबंडेंस होने से इन्वायरमेंट की कंडीशन का पता लगता है, मतलब इन्वायरमेंट में क्या हो रहा है जी उनके बारे में, इन्वायरमेंट के बारे में पता लगाया जा सकता है। इन स्पीसीज के होने ना होने से, या अधिकता बढ़ गई इनकी, बहुत ज़्यादा जनसंख्या बढ़ गई स्पीसीज की। स्पीसीज में कोई भी हो सकता है जी, प्लांट हो सकता है, ट्रीज हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। या ऐसे स्पीसीज होते हैं जो नॉन नेटिव होते हैं इकोसिस्टम में और जिनकी इंट्रोडक्शन दूसरे स्पीसीज को हार्म, हानि पहुंचा सकती है। या फिर ऐसे स्पीसीज होते हैं जो लार्ज बहुत ज़्यादा होते हैं और कम्युनिटी पे इफेक्ट डालते हैं। नेक्स्ट ऐसे स्पीसीज होते हैं जो इंट्रोड्यूस किए गए हैं पॉल्यूशन को रिड्यूस करने के लिए किसी इकोसिस्टम में। तो कौन से स्पीसीज होते हैं जी? इसका आंसर है ऐसे स्पीसीज होते हैं जी जिनकी मान लो प्रेजेंस या एब्सेंस या फिर उनकी पॉपुलेशन ज़्यादा इंक्रीज हो गई है तो वो इन्वायरमेंट कंडीशन में रिफ्लेक्ट करते हैं, मतलब इन्वायरमेंट में क्या बदलाव हो गया। जैसे मान लो जी चींटी होती है, आंट, रेड चींटी देखी है आपने, रेड आंट, लाल चींटी, कभी जैसे बारिश होने वाली है तो उनकी पॉपुलेशन देखना जहाँ पे रहती हैं उनकी पॉपुलेशन बहुत अधिक वहाँ पे हो जाती है और एक बहुत ज़्यादा मूवमेंट इंक्रीज हो जाती है उनमें, तो वो इंडिकेट करती हैं कि बारिश का ऐसा सिचुएशन। बहुत सारे स्पीसीज होते हैं इंडिकेट करते हैं, बताते हैं इन्वायरमेंट में क्या चेंज होने वाला है, तो ऐसे स्पीसीज को बोलते हैं इंडिकेटर स्पीसीज। तो आज के लेक्चर में इतना ही।